So, hello guys, कैसे हो आप लोग मेरा नम प्रियांशु गुपता है, so welcome to प्रियांशु विलोग्स So guys, आज मैं आपको बताने जारहों कि 5 important चीजें जब भी आप packing कर रहों, वो बहुत important है आपके लिए जो मुझे important लगी, वो मैं आपको 5 चीजें बताने जारहों, ठीक है? So, ये बहुत important होगी, अगर आप Canada आ रहे हो, तो आपके लिए ये बहुत important things है, जो मैंने experience की है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तो वीडियो को like करना, और लोगों के साथ share करना, और लोगों को help मेलेगी मेरे experience से तो Canada मुझे सिर्फ 10 days होएं, 10 to share 12 days होगें, तो सबसे पहली चीज है, वो है vacuum bag, आपको पता ही है कि vacuum bag मैंने link description में डालें, जितने भी मैं चीजे बताऊंगा, आप वहां से आप direct buy कर सकते हो, ठीक है, कोई problem नहीं आने वाली, तो vacuum bag सबसे पहले क्या होता है, vacuum bags ऐसे type के bags होत जितनी जादा space बचेगी, और उससे ये help होगी आपके लिए, कि आप जादा से जादा समान डाल सकते हैं, और adjust कर सकते हैं, मुझे बहुत problem आई थी, पर vacuum bag ने मेरी ये सारी problem solve कर दी थी, तो मुझे कोई problem नहीं आई थी vacuum bag, जैसे मैंने vacuum bag यूज किया था, तो vacuum bag दिखता है कैसे मैं उसका link भी description में डाल दूँगा, कोई YouTube वीडियो है, जो अच्छा सा explain किया है कि कैसे packing करनी है vacuum bag में, ठीक है, तो मैं आपको second चीज़ बताने जा रहा हूँ, वो है travel adapter, travel adapter 500 के अंदर आ जाता है, जो travel adapter होता है, यहाँ पर क्या होता है, कि voltage का difference होता है, इंडिया और क Canada के comparison, तो इसमें जो है पतली pin का जो charger type लगता है, तो travel adapter हमें क्या help देता है, कि हम कोई भी मतलब कहीं भी जाए, कैसा भी port हो, हमारे जो travel adapter वहाँ पर लग जाएगा, और उसके side में 2 USB port भी given होते है, अगर आपने कुछ USB port के type में, अगर आपने एक बार में 2 mobile phone चार्ज करने यू के चार्ज, ठीक है, अगर आप extension board लेते हो, वो तो कोने पिस होगा इसलिए है, क्योंकि extension board से क्या होता है, कि आप एक बार में multiple चीजे electronics के समान लगा सकते हो, जैसे अगर आपने कुछ आपका चार्ज करना हुआ, mobile phone, 2 या 3 cell phones होते हैं आपके friends के, as well as आपको laptop भी चला आपके लिए बहुत ही फाइदे मंद होगा, ठीक है, तो travel adapter आपको लाना ही चाहिए, तो थर्ड जो चीज है, थर्ड power bank बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, बहुत ज़्यादा necessary है, आपको पता नहीं power bank क्या importance है यहाँ पे, क्योंकि कई बार, हाँ, हाँ, हाला कि आपको college में आपको ports मिलेंगे, charging port, college में मिलेंगे, घर में मिल जाएंगे, पर रस्ते में नहीं मिलेंगे, तो power bank अपने पास रखिएगा, 20,000 mh का power bank ला सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, और मैंने लोगों की सिल्ली थी, इसलिए गलती से 10,000 mh का ले आया था, लेकिन आप अराम से 2-4 बार अपना mobile charge का सकते हो, आपको कहीं port ढूलने की जरूरत नहीं है, ठीक है, तो power bank जरूर लाना, कभी भूलना मत, ठीक है, तो fourth चीज क्या है, extra data cable, अभी मेरी data cable खराब होगी है, तो फिर मैंने extra data cable मंगाई है, अपने दोस्त वंच से, तो आप extra data cable अपने covers और iPhone के glass guard लाना मत भूलिएगा, अगर आपने यहाँ पर new phone लेना तो best है, ठीक है, अगर आपने new phone नहीं लेना है, तो glass guard जरूर लाईएगा और उसका cover जरूर लाईएगा, क्योंकि यहाँ पर glass guard is very, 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 very expensive, 30 dollars का एक glass guard है, जो आपको glass guard जरूर लाना अपने साथ है, जो यहाँ तो यह चार चीज़े थी, जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, last but not the least, forex card, forex card क्या होता है, like जैसे हम Indian currency को, हम foreign currency में exchange कराते हैं, हमें dollars मिलते हैं, तो जो card होता है, forex card, हम उसमें recharge कराते हैं, और अपने Canadians dollar डलवाते हैं, जैसे मैंने Thomas and Cook से लिया था, borderless का forex card, so it is very, very, very easy to use, उसमें कोई passcode नहीं लगता, उसका simple यह trick है, अगर आप यह use करोगे, अगर आप withdraw कराते हो, money, अपनी dollars, withdraw कराते हो, किसी ATM से, आपके 3 dollars कट जाएंगे, but आपके जो, चाहे आप एक बार में 500 निकलवा या 400 निकलवा, आपके 3 dollars कटेंगे, लेकिन, अगर आप online transaction करते हो, उसी card के through, तो आपके 1 भी रुपया नहीं कटने वाले, means 1 भी dollar नहीं कटने वाले, तो बहुत easy to use है, क्योंकि आप इतना सारा cash कहां लेके घुमोगे, आपको बस कम ला सकते हो, आपकी मर्ची है, जादा ला सकते हो, आपकी मर्ची है, ठीक है, क्योंकि 10,000 dollars तो को से 2,000 dollars ला सकते हो, so guys, यही मेरे 5 चीज़े थी, बहुत important थी for packing, अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी, तो मेरी वीडियो को like करना, और चैनल को subscribe करना, मैंने बहुत ही, मतलब मेरा मतलब पहले से यह motive था, कि मैं आपको यह सारे experience देख सकते हो, मैंने चार महीने पहले ब knowledge चाहिए, मतलब कोई information चाहिए, comment करके बताईएगा, so guys, thank you so much, इतना support कर रहे हो, views भी अच्छे जा रहे हो, subscribers भी एक दिन में 5 बढ़ रहे हैं, आपका प्यार बना रहेगा, तो हम जल्दी अपनी अच्छी family बना लेंगे, thank you so much guys, have a nice day, bye-bye, take care.